Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज है 15 अप्रैल और आज के इस सेशन में 15 अप्रैल से संबंधित टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है, आंसर करना है कमेंट्स बॉक्स में। महाराष्ट्र में किसकी जयंती को स्वतंत्रता वीर गौरव दिन के रूप में मनाया जाएगा? बिरसा मुंडा, राजेंद्र प्रसाद, शिवाजी महाराज या फिर विनायक दामोदर सावरकर? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में और जिनको आंसर पता है वो लिखेंगे कमेंट्स बॉक्स में। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास का पहला सवाल, चक्रवात इल्सा कहाँ पर आया है? तो फ्रेंड, चक्रवात इल्सा आया है ऑस्ट्रेलिया में। याद रखेंगे आप सभी, ये जो चक्रवात इल्सा है ये ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट से टकराया है फ्रेंड्स, है ना। और ऑस्ट्रेलिया का एक प्रमुख पोर्ट है जिसे कहते हैं हैंडलैंड पोर्ट। यहाँ पर इसने काफ़ी नुकसान किया है और इस पोर्ट के बारे में आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है। यह दुनिया का सबसे बड़ा लौह अयस्क निर्यात पोर्ट है जो कि कहाँ पर आता है? तो ये आता है ऑस्ट्रेलिया में। अब डिस्कस कर लेते हैं चक्रवात से संबंधित लेटेस्ट करंट अफेयर। चक्रवात फ्रेडी से कौन सा देश प्रभावित हुआ? तो आप सभी जानते हैं हाल ही में यह चक्रवात आया था मलावी में। मलावी कहाँ पर है? तो ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। चक्रवात ग्रेबियल किस देश से संबंधित है? तो चक्रवात ग्रेबियल आया था न्यूजीलैंड में। बम चक्रवात कहाँ पर आया था? तो यह आया था अमेरिका में। चक्रवाती तूफान को चक्रवात मंडोस नाम किसने दिया था? संयुक्त अरब अमीरात ने। चक्रवाती तूफान को आसानी नाम किसने दिया था? तो ये नाम श्रीलंका के द्वारा दिया गया था। अक्टूबर के महीने में बांग्लादेश के तट से टकराने वाला चक्रवात जिसका नाम है सितरंग, ये नाम किसने दिया था इसे? तो ये नाम दिया गया था थाईलैंड के द्वारा। खबरों में रहा नान मडोल क्या है? तो नान मडोल याद रखेंगे, ये एक तूफान है जो कि काफ़ी सुर्खियों में रहा था। अब डिस्कस कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो मैप में आप सभी ऑस्ट्रेलिया की लोकेशन देखेंगे, ये है ऑस्ट्रेलिया। विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहाँ पर एक भी वॉल्केनो यानी कि ज्वालामुखी नहीं है? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। इसके अलावा याद रखेंगे ग्रेट बैरियर रीफ और ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये भी आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया से और आपको क्या याद रखना है? तो ऑस्ट्रेलिया की दो प्रमुख नदियां हैं जिन्हें हम कहते हैं मर्रे और डार्लिंग, ये कहाँ पर बहती हैं? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में बहती हैं। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में जो घास के मैदान पाए जाते हैं यानी कि जो घास भूमि पाई जाती है, इन्हें किस नाम से जाना जाता है ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। इसके अलावा आप याद रखेंगे कि ओसी इंडेक्स जो अभ्यास है, ओसी इंडेक्स अभ्यास में ऑस्ट्रेलिया और भारत भाग लेते हैं। और आप याद रख सकते हैं पिच ब्लैक जो कि बहुसदस्यीय अभ्यास था जिसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया था और भारत ने भी इसमें भाग लिया था, तो ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है।
ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, मुद्रा यहाँ की ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। वर्तमान में यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो याद रखेंगे एंथोनी अल्बनीस हैं। और जो मकर रेखा है ये ऑस्ट्रेलिया के मध्य से गुजरती है। ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में भी हम डिस्कस कर चुके हैं, जो कि दुनिया की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति है और ये भी आपको ऑस्ट्रेलिया में ही देखने को मिलेगी। ओसी इंडेक्स आपको याद रखना है क्योंकि भारत इसमें भाग लेता है। तो अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। इस क्लास की पीडीएफ बाद में आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा। जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर पीडीएफ के अलावा जीके जीएस के जो महत्वपूर्ण सवाल हैं वो भी आपको कराए जाते हैं और इसके अलावा करंट से संबंधित जो भी अपडेट होता है वो भी आपको ईजिली यहाँ पर मिल जाता है। अगला सवाल डिस्कस करेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की 132वीं जयंती कब मनाई गई? तो फ्रेंड्स याद रखना है इस साल यानी कि 2023 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की 132वीं जयंती मनाई गई है और ये 14 अप्रैल को मनाई गई है। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी से संबंधित कुछ प्रश्नों के बारे में, क्योंकि फ्रेंड्स अक्सर एग्जाम में यहाँ से देखने को सवाल मिल जाता है। तो पहला सवाल तो यही है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जो जन्म है ये किस राज्य में हुआ था? तो आप याद रखेंगे मध्य प्रदेश में हुआ था। मध्य प्रदेश में कहाँ पर? महू। भारतीय संविधान के पिता मुख्य वास्तुकार के रूप में किसे जाना जाता है? तो बाबा साहब अंबेडकर को जाना जाता है। आज़ादी के बाद देश के पहले कानून और न्याय मंत्री कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? तो ये आपको याद रखना है 1990 में। 29 अगस्त 1947 को संविधान मसौदा समिति, जिसे हम कहते हैं प्रारूप समिति, इसके अध्यक्ष के रूप में प्रतिनियुक्त किसे किया गया था? तो बाबा साहब अंबेडकर जी को किया गया था। Administration and finance of East India Company पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो याद रखना है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं। दलित बौद्ध आंदोलन किससे प्रेरित है? तो ये भी बाबा साहब से ही प्रेरित है। डॉक्टर अंबेडकर जी का समाधि स्थल इसे किस नाम से जानते हैं? तो चैत्य भूमि कहा जाता है फ्रेंड्स, है ना। पीने के पानी के लिए सत्याग्रह करने वाले प्रथम और एकमात्र सत्याग्रही कौन थे? तो इनका नाम कौन है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं। पूना पैक्ट कब और किनके बीच हुआ था? तो ये डेट आपको अच्छे से याद कर लेनी है, 24 सितंबर 1932 को महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के बीच में हुआ था। तो इतने पॉइंट आप सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे।
संघाई सहयोग संगठन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संघाई सहयोग संगठन एससीओ 2023 की अध्यक्षता कौन कर रहा है? भारत कर रहा है। तो इससे संबंधित जो भी बैठकें होंगी, जो भी सम्मेलन होंगे, वो कहाँ होंगे? भारत में होंगे। तो इसी के तहत मिलेट फूड फेस्टिवल का जो आयोजन है ये कहाँ किया जा रहा है? तो ये हो रहा है मुंबई में, मुंबई यानी कि महाराष्ट्र में। और फ्रेंड्स, इस सम्मेलन में एससीओ के सदस्य देशों के रसोइयों ने 9 दिवसीय कार्यक्रम में शामिल हुए हैं। यह कार्यक्रम 13 से 19 अप्रैल तक चलेगा। कहाँ पर? मुंबई में। और ये पॉइंट आप याद रखेंगे कि शंघाई सहयोग संगठन की अध्यक्षता 2023 में भारत कर रहा है। आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के सर्वोच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों की जो 18वीं बैठक है ये कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी नई दिल्ली में। जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल का आयोजन कहाँ हुआ? नई दिल्ली में। कृत्रिम बुद्धि द्वारा संचालित दुनिया के पहले रेडियो प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? तो उसे कहते हैं रेडियो जीपीटी। सार्वजनिक परिवहन परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की सूची में किस शहर को जगह मिली है? तो मुंबई को मिली है। महिला प्रीमियर लीग 2023 किसने जीता है? तो इसे मुंबई इंडियंस ने जीता है। अगला सवाल डिस्कस करेंगे। बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय वायु अभ्यास जिसका नाम है ओरियन कहाँ होगा? तो फ्रेंड्स, इसमें भारतीय वायुसेना भी भाग लेने के लिए फ्रांस पहुँच चुकी है। इसका आयोजन किया जाएगा फ्रांस में और ये बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय वायु अभ्यास है। तो आपको याद रखना है। अभी जैसे कि मैंने अभी आपको पहले बताया था पिच ब्लैक अभ्यास, वो भी एक बहुसदस्यीय अभ्यास था जिसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया था। तो इसको भी आप याद रखेंगे, ये फ्रांस में हो रहा है जिसमें हमारी भारतीय वायुसेना भी भाग लेने के लिए फ्रांस पहुँच चुकी है और इसका आयोजन 17 अप्रैल से 5 मई 2023 तक किया जाएगा। और भारतीय वायुसेना में शामिल हुए राफेल विमानों के लिए यह पहला विदेशी अभ्यास होगा, ये भी आपको याद रखना है। भारत के अलावा और कौन-कौन इसमें भाग ले रहे हैं? तो जर्मनी है, ग्रीस है, Italy, Netherland, Britain, Spain, America की वायुसेना भी इसमें भाग ले रही है। आगे डिस्कस कर लेते हैं लेटेस्ट करंट अफेयर। बहुपक्षीय युद्ध अभ्यास ला पेरोस के तीसरे संस्करण का जो आयोजन है 13 से 14 मार्च 2023 तक कहाँ पर हुआ था? हिंद महासागर क्षेत्र में। अमेरिका ने किस देश को 220 क्रूज मिसाइलों की बिक्री करने के लिए मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड्स, ये मिसाइलें ऑस्ट्रेलिया को दी जाएँगी। अच्छा, ये मिसाइलें जो ऑस्ट्रेलिया को अमेरिका द्वारा दी जाएँगी ना, याद रखेंगे ऑकस जो समूह बनाया गया है उसके थ्रू दी जाएँगी। अब ऑकस में कौन-कौन से देश शामिल हैं ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएँगे। देखिए, दो देश तो यहीं पर क्लियर हो गए, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया ऑकस में शामिल हैं। तीसरा देश कौन सा है कमेंट्स में लिखेंगे। अफगानिस्तान पर भारत मध्य एशिया संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक का आयोजन कहाँ पर हुआ? दिल्ली में।
द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिसे कहते हैं सिलिनेक्स 2023 कहाँ पर होगा? सॉरी, कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है कोलंबो में। और किसके बीच? तो भारत और श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस वर्ष सेबी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो सेबी ने इस बार अपना स्थापना दिवस मनाया है पैंतीसवां। डिस्कस कर लेते हैं सेबी के बारे में। सबसे पहले तो सेबी का फुल फॉर्म आप सभी अच्छे से याद कर लेंगे, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड पूछ लेता है एग्जाम में। पैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है 2023 में और इसी के साथ सेबी ने अपना नया लोगो भी जारी किया है। सेबी की स्थापना होती है 12 अप्रैल 1988 में। इसका स्वामित्व किसके पास है? तो याद रखेंगे वित्त मंत्रालय के पास है। सेबी अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत वैधानिक मान्यता 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को प्राप्त होती है सेबी को। सेबी का जो मुख्यालय है वो मुंबई महाराष्ट्र में है। सेबी से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि एनडीटीबी ने सेबी के पूर्व अध्यक्ष यूके सिन्हा और दीपाली गोइंका को स्वतंत्र निर्देशक नियुक्त किया है। हाल ही में इनकी नियुक्ति की गई है। सेबी की मंजूरी के बाद आईडीएफसी म्यूचुअल फंड का नाम बदलकर बंधन म्यूचुअल फंड किया गया है। सेबी अकाउंट एग्रीगेटर ढांचे का हिस्सा बना है। अब आप मुझे बताइए कि सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? आंसर करेंगे कमेंट्स बॉक्स में। अगला सवाल, हिमाचल प्रदेश ने कृषि और पशुपालन संबंधित कौन सी योजना शुरू की है? तो हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा कृषि और पशुपालन से संबंधित संजीवनी परियोजना की शुरुआत की गई है। डिस्कस कर लेते हैं इस परियोजना के बारे में। तो इस परियोजना के द्वारा राज्य के किसानों और पशुपालकों के घर तक टेलीमेडिसिन और प्रौद्योगिकी के उपयोग से देखभाल सेवाएँ प्रदान की जाएँगी। तो याद रखेंगे किसने इसकी शुरुआत की है, हिमाचल प्रदेश ने। आगे बढ़ते हैं, कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं करंट अफेयर से ही संबंधित। रेशम उत्पादकों हेतु बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? उत्तराखंड है। किस राज्य ने 19 नए जिले और 3 नए संभागीय मुख्यालय गठित करने की घोषणा की है? राजस्थान राज्य ने। आंदोलनकारियों और उनके आश्रितों को सरकारी नौकरियों में 10% क्षैतिज आरक्षण देने के प्रस्ताव को मंजूरी किसने दी है? तो ये उत्तराखंड के द्वारा ही दी गई है। एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू करने की घोषणा किसने की है? तो उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में ये घोषणा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में H three N eight bird flu से पहली मौत का मामला किस देश में सामने आया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि एच थ्री एन एट से जो पहली मृत्यु हुई ये किस देश में हुई? तो याद रखेंगे ये हुई है चाइना में।
तो हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि चीन के दक्षिणी प्रांत गुआंगडोंग में S three N eight bird flu से एक महिला की मौत हो गई है। यह बर्ड फ्लू से मौत का पहला मामला है जो कि चीन में आया है सामने। अभी तक तीन लोगों की इस वायरस से संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। N three H eight influenza A virus का एक सब टाइप है। कोरोना के बाद चीन में N three sorry S three N eight virus का संक्रमण पूरी दुनिया के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। तो ये हाल ही में रिपोर्ट जारी की गई है किसके द्वारा, जिसमें बताया गया कि चीन में पहली मृत्यु हुई है। तो आपको याद रखना है डब्ल्यू एच ओ ने इसे प्रकाशित किया है। चीन की लोकेशन आप सभी मैप में देख सकते हैं, ये है चाइना। चाइना की राजधानी है बीजिंग, याद रखेंगे। अब आप मुझे बताइए कि एससीओ का जो मुख्यालय है ना, एससीओ का हेडक्वार्टर ये कहाँ पर है? आंसर करेंगे कमेंट्स बॉक्स में। चीन की दो मुद्रा है रेमेनबी और युवान, दोनों ही काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, याद रखेंगे आप सभी। और चीन के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? तो शी जिनपिंग है। किस शहर में पहले रेड जार की नियुक्ति की है? तो फ्रेंड्स, रेड जार का मतलब होता है चूहों को काबू में करने वाला डायरेक्टर। इसकी नियुक्ति की गई है कहाँ पर? न्यूयॉर्क में। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है, आप सभी याद रखेंगे। और जो डायरेक्टर बनाई गई हैं इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है कैथलीन। और ये कहाँ पर बनी है? तो ये बनी है न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क में चूहों के खतरे से निपटने के लिए रेड जार की नियुक्ति की गई है। तो इतनी जानकारी आप सभी को याद रखनी है। आगे डिस्कस कर लेते हैं लेटेस्ट करंट अफेयर में। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार 2022 में दुनिया का सबसे प्रदूषित देश कौन सा रहा है? चाड। अरुण सुब्रमण्यम निम्न में से किस कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज बने हैं? न्यूयॉर्क कोर्ट में। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दुनिया का पहला राइट टू रिपेयर कानून न्यूयॉर्क विधानमंडल द्वारा पारित किया गया है। Federal Reserve Bank of New York के निर्देशक मंडल में आईबीएम के अध्यक्ष अरविंद कृष्ण चुने गए हैं। तो ये जानकारी आप सभी को याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय प्रबंधन संघ द्वारा business leader of the decade award से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, ये अवार्ड मिला है कुमार मंगलम बिड़ला को। पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो आदित्य बिड़ला समूह के अध्यक्ष हैं कुमार मंगलम बिड़ला, जिन्हें हाल ही में इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार उन्हें पिछले दस वर्षों में भारतीय उद्योग में उनके योगदान, विशेष रूप से आदित्य बिड़ला समूह के संचालन को मजबूत करने और सुव्यवस्थित करने में उनके नेतृत्व के सम्मान में प्रदान किया गया है।
अगला सवाल, पहली वैश्विक बौद्ध जो सम्मेलन है इसकी मेजबानी कौन करेगा? तो फ्रेंड्स इसकी मेजबानी करने वाला है भारत और यह सम्मेलन होगा नई दिल्ली में। तो याद रखना है पहली बार भारत इसकी मेजबानी करेगा और सम्मेलन होने वाला है नई दिल्ली में। क्वेश्चन बन सकता है। शिखर सम्मेलन का उद्देश्य क्या है? तो बौद्ध शिक्षाओं और प्रथाओं की खोज करके जलवायु परिवर्तन, गरीबी और संघर्ष जैसी समस्याओं का समाधान खोजना है। वहीं अगर आपसे पूछा जाता है कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाते हैं? 26 अप्रैल को मनाया जाता है। तो क्लास के शुरुआत में जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि महाराष्ट्र में किसकी जयंती को स्वतंत्रता वीर गौरव दिन के रूप में मनाया जाएगा, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी विनायक दामोदर सावरकर की जयंती को। इनकी जयंती कब मनाई जाती है? तो इनकी जयंती मनाई जाती है 28 मई को। तो अब डिस्कस कर लेते हैं कल के सेशन के बारे में। खबरों में रहा जूस मिशन का संबंध किस ग्रह से है? तो इसका संबंध है बृहस्पति ग्रह से। भारत में पहली बार अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का ट्रायल किस शहर में किया गया है? तो जल्द ही यह मेट्रो ट्रेन शुरू होने वाली है कहाँ पर? कोलकाता में। बालिकातन सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? तो उसका आयोजन अमेरिका और फिलीपींस के बीच किया जाता है। किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पारित किया है? तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। भारत के किस शहर में पहली बार three D printed post office का निर्माण किया जा रहा है? तो ये ऑफिस बन रहा है कहाँ पर? बेंगलोर में। गोंड पेंटिंग का जीआई टैग किसे मिला है? तो ये जीआई टैग मिला है मध्य प्रदेश को। दुनिया के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग में भारत की रैंक क्या है? तो भारत इसमें सतहत्तरवें स्थान पर रहा है। एडीआर की रिपोर्ट के अनुसार देश में सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री कौन हैं? तो इनका नाम है, याद रखेंगे, जगन मोहन रेड्डी। किस कंपनी को हाल ही में मिनी रतन कैटेगरी फर्स्ट का दर्जा दिया गया है? तो solar energy corporation of India को। किसने मार्च महीने के लिए ICC men's player of the month का अवार्ड जीता है? तो ये अवार्ड साकिब अल हसन को दिया गया है, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। भारत ने महिला एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कुल कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने इसमें सात पदक जीते हैं। तो ये था कल का करंट अफेयर। डिटेल से जानना है तो एक बार कल की क्लास जरूर देख लीजिएगा। अब डिस्कस कर लेते हैं top ten static GK question. Bharat की तीनों रक्षा सेनाओं का सर्वोच्च सेना प्रमुख कौन होता है? भारत का राष्ट्रपति। भारत की तीनों सेनाओं का मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वाधीनता संग्राम कहाँ से प्रारंभ हुआ था? मेरठ से। अजंता व एलोरा की गुफाएं कहाँ पर है? औरंगाबाद के निकट महाराष्ट्र में। अमेरिका की संसद का क्या नाम है? तो अमेरिका की संसद को सीनेट कहते हैं। इंडोनेशियाई गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? अहमद सुकर्णो को।
इंडियन डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। करो या मरो का मंत्र किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था, कहाँ पर हुआ था? लाहौर में। कायदे आजम किसे कहा जाता है? तो याद रखना है मोहम्मद अली जिन्ना को। कल के सेशन में आपसे जो सवाल पूछे गए थे आंसर देख लेते हैं। तुलसीदास बलराम का छियासी साल की आयु में निधन हो गया। इनका संबंध किस खेल से है? तो ये फुटबॉल के काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं। यूनिसेफ इंडिया के लिए बाल अधिकार के राष्ट्रीय राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर है ऑप्शन ए आयुष्मान खुराना। भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियां निम्न में से कौन सी हैं? तो फ्रेंड्स याद रखना है कार्डमम पहाड़ियां हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो देखिए महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ से होता है, सही है। गोदावरी का उद्गम महाराष्ट्र से होता है, ये भी सही है। कावेरी नदी का आंध्र प्रदेश से नहीं होता है, बल्कि कर्नाटक से निकलती है कावेरी नदी। ताप्ती नदी का उद्गम होता है मध्य प्रदेश राज्य से। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं, आंसर करना है कमेंट्स बॉक्स में। विश्व का सबसे तेज एकल शॉट लेजर कैमरा किसने बनाया है? CO2 आयात करने और समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश कौन सा बना है? भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? आर एन मल्होत्रा समिति ने किस क्षेत्र से संबंधित सुधारों के लिए रिपोर्ट प्रस्तुत की थी? तो फ्रेंड्स इन सभी के आंसर आपको करने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।